नमस्कार दोस्तों, जय गौ माता। आज ये वीडियो एक बार फिर से आपको बहुत समय बाद farm का सारी व्यवस्था दिखाने के लिए बनाया है। ये जो पिछले वीडियोस में मैंने दिखाया था जनरेशन जो बच्चे तैयार हो रहे हैं, ये भीम है, ब्राह्मण 200 का ही बच्चा है। बहुत सुंदर नेक्स्ट जनरेशन के बच्चे तैयार हो रहे हैं। मैं हमेशा हर वीडियो में जो बात विशेषतया कहता हूँ कि जब हम अच्छी गाय लेना चाहते हैं तो हमें कहीं से मिलेगी नहीं, हमें वो अपने farm पे तैयार करनी पड़ेगी। और आज इस वीडियो को बनाते हुए काफ़ी टाइम से जो चीज़ें हम महसूस कर रहे हैं या जो चीज़ें दिख रही है, जब हमने ये farm बनाया भी था तब हमारे मन में विचार, मेरे बड़े भाई साहब प्रेम सिंह जी साहब वगैरह सभी ने जब सोचा इसके बारे में, तो हमने भी बहुत सारे विचार किए कि gir पे कर ले, sahiwal पे कर ले, rathi पे कर ले, रेड सिंधी भी हमने सोचा। पर काफ़ी सोचने पर, क्योंकि जोधपुर का क्लाइमेट और यहाँ के जो प्रकृति ने जिस तरह से पशुधन को बनाया है, तो उसके हिसाब से Tharparkar नस्ल ही उपयुक्त समझी गई और इस नस्ल पे बहुत कम लोग काम करने वाले हैं। इसी विचार को देखते हुए हमने Tharparkar नस्ल पे काम करने का विचार बनाया। ये बहुत सुंदर जो जनरेशन के चार पाँच छः सात आठ महीने तक के बच्चे हैं, अंगद है जो लगभग एक साल और एक महीने के लगभग का नंदी है, और बाकी सभी वैसे ही आप बच्चे देख सकते हैं, इनकी सुंदरता सभी बहुत सुंदर और देखने योग्य। मतलब जब भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में होते हैं तो जब यहाँ आते हैं तो जो शांति मिलती है उस शांति की तुलना किसी से भी नहीं कर सकते हैं। जब भी आप अपने हर्ड को या gomata लाए अपने यहाँ पे तो उनको खुला ही रखें, अच्छे नंदी से अच्छे बच्चे लें, उनको शुरू से ही खाने पीने की व्यवस्था बढ़िया करें। और जब खाने पीने की व्यवस्था बढ़िया होगी तो जब उनके आगे जनरेशन में जब बच्चे मिलेंगे तो दूध भी उपयुक्त और अच्छा ही मिलेगा। फीडिंग में नमक है, इसके अलावा बैलेंस डाइट में अगर आप यूज़ करते हैं तो किसी भी कोऑपरेटिव या गवर्नमेंट के अच्छे बैलेंस सिस्टम वाले राशन का कर सकते हैं। उसके अलावा जो लोकली हम तैयार करते हैं वो भी बैलेंस सिस्टम भी अपने लोकल डॉक्टर से बात करके भी उपयोग कर सकते हैं। काफ़ी सारे व्यक्ति कहते हैं कि प्लास्टिक टब का उपयोग उपयुक्त नहीं है, तो हम भी इसको सजेस्ट नहीं करते हैं। पर जब भी कोई व्यक्ति कम बजट में स्टार्ट करना चाहता है तो इस तरह की कम रेट के उपयुक्त उपयोग करें, नहीं तो फिर जो मिट्टी के या फिर पत्थर के जो साधन है वो उपयोग करें। या सभी आप गोमाताएँ देख रहे हैं जो बारहवीं तेरहवीं इलेक्ट्रिशन तक की भी gomata है। इसके पहले आप देखिए जो फर्स्ट इलेक्ट्रिशन की थी, तो desi gomata में वो कैपेसिटी है तो बारहवीं तेरहवीं इलेक्ट्रिशन तक भी अच्छा दूध देती है।
और Tharparkar नस्ल की विशेषता भी यही है कि अच्छे दूध की गौ माताएँ होती है ये। ये ब्राह्मण टू हंड्रेड की माँ है जो हर वीडियो में लगभग आपको देखने को मिलती है। इन गौ माता का तेरह इलेक्ट्रिशन में भी हमारे यहाँ पे सोलह लीटर तक दूध गया है और अधिकतम चौबीस पॉइंट पाँच लीटर तक दूध है। जब भी farm शुरू करते हैं तो सिलेक्शन जब गाय लेने जाए तो आपको सिलेक्शन में ध्यान रखना चाहिए। ये सभी गौ माता है जो भी वहाँ पे दूध की है farm पे, फर्स्ट लैक्टेशन की है, तो आप देख सकते हैं। और अच्छा दूध है, पहले लैक्टेशन में पाँच छः लीटर तक दूध आराम से दे रही है बच्चे को पिलाने के बाद में। ये आप देख रहे हैं जो ऐश्वर्या है, जो इन्हीं गौ माता की बच्ची है, पाँच महीने की बच्ची है और बहुत सुंदर दिखने में भी सुंदर, और जो हाइट हेल्थ भी ग्रोथ की है तो बाकी सब बच्चों की तुलना में इसकी हाइट हेल्थ बहुत ग्रोथ की है। बहुत सुंदर दृश्य है, जब भी गोमाता के बीच में होते हैं तो जो विचार मन में भावनाएं आती है सभी पवित्रता की तरफ जाती है। तो आप सभी से यही निवेदन करूंगा कि जब भी शुरू करें तो अपने लोकल ब्रीड पे करें और उन पे बहुत अच्छा काम करें, उनके संवर्धन को विशेषतया ध्यान दें। खाने पीने की व्यवस्था और बाकी सब चीज़ें भी आपके यहाँ व्यवस्थित हो, काम करने वाले व्यक्ति विशेषतया सबसे अच्छे हो और वो पूरा ध्यान gomata का रखे। ये फर्स्ट लैक्टेशन की बच्ची है, बहुत सुंदर। जो Tharparkar में हम कहते हैं कि हंड्रेड परसेंट प्योरिटी या की बात करते तो वो ये है। फर्स्ट लैक्टेशन में आठ लीटर तक दूध दिया इन gomata ने। अभी वापस गाभिन है और पाँच छः महीने की इनकी बच्ची हो गई है। तो धीरे धीरे हर gomata हर साल दर साल बच्चे देती रहती है और आपको एक अच्छी जनरेशन, एक अच्छा हर्ड बनता रहता है। ये अंगद है, बहुत अच्छा तैयार हुआ है नंदी एक साल एक माह में, बहुत सुंदर। दोस्तों कोशिश कर रहा हूँ अच्छे से अच्छे वीडियो बना के आप तक पहुँचाऊँ और आने वाले वक्त में भी और भी जो लंबे यात्राओं के विचार बन रहे हैं उनमें भी आप तक हर वीडियो पहुँचाने की कोशिश करूँगा और हर क्षेत्र की gomata की डिटेल आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँगा ताकि आप अपने क्षेत्र के अनुसार gomata का संवर्धन करें। क्योंकि इतनी देर दूर से आप gomata ले जाते हो, जब सक्सेस नहीं होते तो बड़ा नुकसानदायक होता है। धन्यवाद। जय gomata, जय गोपाल।